आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है, यदि ए, बी और सी ए पी में है यानी समांतर श्रेणी में है तो साबित कीजिए कि a square into b plus c, b square into c plus a और c square into a plus b A P में है। मतलब हमें ये साबित करना है कि जो हमें यहाँ पर तीन पद दिए गए ये तीनों पद भी क्या है, ए पी में है। सबसे पहले देखिए प्रश्न में क्या दिया गया है, हमें दिया गया है ए, बी और सी, ये तीनों क्या है, ए पी में है। तो देखिए जब कोई तीन पद ए पी में होते हैं तो पहले और तीसरे पद का योगफल किसके बराबर होता है, दूसरे पद का दुगना होता है। मतलब हम क्या लिख सकते हैं, टू बी बराबर ए प्लस सी। तो यहाँ पर देखिए हमने ए पी के प्रगुण का उपयोग करके क्या लिख दिया है, टू बी बराबर ए प्लस सी। इसको यहाँ पर क्या करते हैं, समीकरण एक मान लेते हैं। अब हमें क्या सिद्ध करना है कि दो हमें यहाँ पे तीन पद दिए गए हैं, ये भी क्या है, ए पी में है। तो देखिए हम क्या करते हैं, हम इसको क्या लिख सकते हैं, मतलब हमें क्या सिद्ध करना है, हमें ये सिद्ध करना है कि two into b square into c plus a बराबर किसके होगा, a square into b plus c plus c square into a plus b के होगा। ये हमें साबित करना है, ये हमें सिद्ध करना है। तो हम क्या करेंगे, दिए गए समीकरण का हम दायां पक्ष लेंगे यानी ये पक्ष लेंगे और इसको बाएं पक्ष के बराबर सिद्ध करेंगे। तो चलिए करते हैं यहाँ पर। तो आर एच एस यानी दायां पक्ष हमारे पास क्या आ जाएगा, a square into b plus c plus c square into a plus b. और यहाँ पर देखिए फिर अब क्या करेंगे, ए स्क्वायर के यहाँ पर गुणा कर देते हैं ब्रैकेट के अंदर, तो हमें क्या मिलेगा, हमें यहाँ पर मिल जाएगा देखिए a square b plus a square c plus यहाँ पर आ जाएगा a c square plus b c square. ये आ गया हमारे पास। अब देखिए हम क्या करेंगे, अब इसको यहाँ पर हम हम यहाँ पर ए स्क्वायर सी और प्लस ए सी स्क्वायर में हम ए सी को कॉमन ले लेंगे। देखिए किस प्रकार हम पहले पद को इसी प्रकार लिखते हैं ए स्क्वायर बी और यहाँ पर हम ए सी को कॉमन ले लेंगे तो ब्रैकेट के अंदर हमारे पास क्या आ जाएगा, ए प्लस सी और यहाँ पर बी सी स्क्वायर ये आ गया। अब देखिए यहाँ पे समीकरण एक से ए प्लस सी का मान क्या लिख सकते हैं हम, ये दो टू बी के बराबर, तो यहाँ पर इसके स्थान पर हम क्या लिख देंगे, टू बी। हम ए प्लस सी के स्थान पर क्या लिख देंगे, टू बी। तो देखिए अगले स्टेप में लिख देते हैं यहाँ पर, तो हमारा दाहिना पक्ष क्या बन जाएगा, आर एच एस बराबर आ जाएगा ए स्क्वायर इंटू बी, और ये कितना हो जाएगा, जब टू टू बी लिखेंगे तो ये बन जाएगा two into a b c plus b c square, ये बन गया हमारे पास। अब देखिए हम क्या करेंगे, प्रत्येक पद में देखिए यहाँ पर बी है तो हम बी को कॉमन ले लेते हैं। बी को कॉमन लेने पर हमारे पास क्या आ जाएगा ब्रैकेट के अंदर, a square plus two a c plus c square. तो यहाँ पर देखिए ये क्या बन गया, ये बन गया ए प्लस सी का होल स्क्वायर। देखिए a square plus c square plus plus two a c, तो इसके स्थान पर क्या लिख सकते हैं, ये यहाँ पर बन गया है a प्लस सी का होल स्क्वायर। तो लिख देते हैं यहाँ पर, चलिए। तो अगले स्टेप में क्या करेंगे, हम इसके स्थान पर लिखेंगे b इंटू और यहाँ पर आ जाएगा a प्लस सी का होल स्क्वायर। तो अब फिर से देखिए यहाँ पर हमारे पास क्या आ गया, a प्लस सी का होल स्क्वायर, और समीकरण एक से हमने a प्लस सी का मान क्या देखा है कि ये टू बी के बराबर, तो हम क्या लिखेंगे, इसके स्थान पर लिख देंगे टू बी। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ समीकरण एक से। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारे पास, ये बन जाएगा हमारे पास b इंटू टू बी का स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो का स्क्वायर चार, b का square into b square into b यानी बी क्यूब। ये आ गया हमारे पास। अब देखिए इसको किस प्रकार लिखेंगे, हम यहाँ पर इसको लिख सकते हैं चार को क्या लिख सकते हैं, दो इंटू दो, और बी क्यूब को क्या लिख सकते हैं, बी स्क्वायर इंटू बी। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास क्या आ गया, two b square into two b, इस प्रकार लिख दिए यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पर टू बी किसके बराबर है, फिर से समीकरण एक को देखिए, समीकरण एक में टू बी के स्थान पर क्या लिख सकते हैं, ए प्लस सी। तो इसके स्थान पर क्या लिखेंगे, ए प्लस सी। तो two b square into a plus c, ये हमें कहाँ से मिला, समीकरण एक से। तो देखिए अब यहाँ पर देखिए two b square into a plus c ये किसके बराबर है, ये बराबर है बाएं पक्ष के बराबर। तो यहाँ पर देखिए हमने दाहिने पक्ष को यानी आर एच एस को एल एच एस के बराबर सिद्ध कर दिया, यानी बाएं पक्ष के बराबर सिद्ध कर दिया। तो यहाँ से देखिए हमने दाहिने पक्ष को बाएं पक्ष के बराबर सिद्ध कर दिया। इसका क्या मतलब हुआ, दिए गए तीन पद यानी a square into b plus c, दूसरा पद b square into c plus a, और तीसरा अंतिम पद क्या है, c square into a plus b, ये क्या है, ए पी में है। हम क्या लिखेंगे, ए पी में है। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न हल होता है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।